इस दुनिया में कई लोग सोचते हैं कि सिर्फ जिम जाने वाले व्यक्ति को ही प्रोटीन की जरूरत पढ़ती है लेकिन क्या आपको एक बात और पता है? जिस तरह हम इनसानों के शरीर को खाने और पाने की जरूरत होती है ठीक उसी तरह इसे प्रोटीन की भी जरूरत होती है चाहे आप एक्सेसाइज करते हों या ना करते हों क्योंकि प्रोटीन ना सिर्फ हमारी सेहत को अच्छा बनाता है बलके हमारे बालों और तवचा का भी पोशन करता है एक नॉर्मल इंसान को भी अपने वजन के प्रती किलो के हिसाब से कम से कम 0.8 ग्राम प्रोटीन की आवशक्ता होती है और जो लोग एटलीट हैं या एक्सिससाइज करते हैं उनको प्रती किलो के हिसाब से 1.2 ग्राम से लेकर 2 ग्राम तक की आवशक्ता होती है इस वीडियो में हमने आप के लिए कुछ ऐसे फूर्ट सिलेक्ट किये हैं जिनमें प्रोटीन की मातरा सबसे ज्यादा होती है कुछ वेज और कुछ नॉन वेज़ फूर्ट हैं जिन्हें एक निश्चित मातरा में खाने से आपके शरीर को बिना किसी नुकसान के भरपूर प्रोटीन मिलेगा नमबर एट पनीर रोपनीर प्रोटीन का एक बहुत ही अच्छा सोर्स होता है और शायद यही वज़ा है कि भारत के बहुत से बोडी बिल्डर जिम से निकलने के बाद पनीर खाते हैं क्योंकि इस से उनके दो फायदे होते हैं पहला फायदा है उनके शरीर की प्रोटीन की जरूरत और दूसरा फायदा उनके पैसों की बचर आम तोर पर आपको कम से कम 100 ग्राम पनीर खाना ही चाहिए क्योंकि इस से आपके शरीर को 18 ग्राम प्रोटीन मिलता है हालकि ये बात भी सच है कि 100 ग्राम पनीर के साथ 20 ग्राम फैट भी मिलता है पर अगर आप इस अन्वांटेट फैट को कंज्यूम नहीं करना चाहते तब इसका सबसे अच्छा उपाय है लो फैट मिल्क का पनीर कंज्यूम करें क्योंकि इसमें प्रोटीन की मातरा तो वही होती है पर फैट बिल्कुल ना के बराबर होता है अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तब आपको अंडे खाना बहुत पसंद होगा लेकिन क्या आपको जरा भी जानकारी है कि अंडा हमारी प्रोटीन की जरुरत को भी पूरा कर सकता है बशर्ते अंडे को उबाल कर उसके सफेद हिस्से को खाया गया हो आपको जानकर अशरह होगा कि एक छोटे से अंडे में कम से कम 4 ग्राम प्रोटीन होता है और सबसे अच्छी बात तो ये है कि अंडे के सफेध हिस्से में प्रोटीन के अलावा जरा भी फैट और कार्वो हाइडरेट नहीं होता वैसे अगर आप अंडे के सफेध भाग के साथ उसका पीला हिस्सा भी खा रहे हैं तब भी ये आपको प्रोटीन देगा पर एक दिक्कत ये है कि इसमें प्रोटीन के साथ आपको फैट भी मिलेगा जो आपके फिटनेस गोल को प्रभावित कर सकता है दोस्तों यही वज़ा है कि इस दुनिया के जियारतर बॉर्डी बिल्डर्स अंडे का सिर्फ सफेध हिस्सा ही खाते हैं क्योंकि यही उनके लिए फायदे मन है भारत में रहने वाले जियारतर व्यक्ति जब भी जिम जाना शुरू करते हैं तब लेग्यूम्स की श्रेनी में आने वाले चने, राजमा, छोले और सोयभीन उनके डाइट का एक एहम हिस्सा बन जाते हैं क्योंकि इन से उन्हें प्रोटीन मिलता है आप में से जियारतर लोगों ने ये सभी चीज़े खाई होंगी पर क्या आपको पता है? इन में हमें कितना प्रोटीन मिलता है? वेल, अगर हम 100 ग्राम लेग्यूम्स कज्यूम करते हैं तब उन से हमें 15 ग्राम प्रोटीन मिलता है पर इस 15 ग्राम प्रोटीन के साथ हमें 40 चिकन भी प्रोटीन का एक बहुत अच्छा सोर्स है चिकन लेते वक्त अगर आप चिकन ब्रेस्ट ले तो ये आपके लिए ज्यादा अच्छा होगा दरसल चिकन ब्रेस्ट चिकन के शरीर का बोनलेस पार्ट होता है जो आपके पैसे बचा सकता है आप अगर चाहें तो हफ़ बिल्डिंग बलके फैट लॉस में भी मदद करता है एक तरह से कहा जाए तो चिकन ब्रेस्ट को आप लीन सोर्स ऑफ प्रोटीन भी कह सकते हैं क्योंकि कई लोगों ने इसे खाकर अपनी बॉडी को लीन किया है नमबर फोर लेंटिल्स दालें कई प्रकार की होती है और इन हमें दालों को मिक्स करके खाना चाहिए क्योंकि मिक्स करने पर ही ये कंप्लीट सोर्स ऑफ प्रोटीन बनती है हम सभी को एक सर्विंग में कम से कम सो ग्राम दालों का सेवन करना चाहिए जोके फूल कर दोगनी हो जाती है जिनसे हमें 18 ग्राम प्रोटीन मिलता है खेर इसक प्रोटीन की कमी को पूरा कर सकते हैं कई विशेशग्यों के नुसार एक इंसान को हफते में कम से कम दो बार मचली जरूर खाने चाहिए क्योंकि मचली खाने से ना सिर्फ हमें प्रोटीन मिलता है बलके मचली में मौजूद गैल्शियम और फॉस्फोरस भी कई तरीकों सरे ह हमारे शरीर को फायदा पहुचाते हैं अब आपके मन में ये खयाल जरूर आ रहा होगा कि आखिर कितनी मचली खाने से हमारे शरीर की प्रोटीन क्यावशक्ता पूरी हो सकती है वेल अमूमन हमें कम से कम सौ ग्राम मचली खाना चाहिए क्योंकि सौ ग्राम मचली से हमें और वो प्रोटीन रिच होती है मुंगफली को भी एक बहुत ही अच्छे प्रोटीन रिच फूट के तौर पर देखा जाता है और शायद यही कारण है कि भारत समेट दुनिया भर के एथलीट्स अपनी सेहत दुरस्त रखने के लिए मुंगफली को पीनट बटर के रूप में खाते है एक इंसान को अपने शरीर की प्रोटीन की जरूरत पूरी करने के लिए कम से कम 30 ग्राम मुंगफली खाने से ही हमारे शरीर को 7 ग्राम के आसपास प्रोटीन मिलता है हलागे कई लोग मुंफली को प्रोटीन के लिए नहीं बलके healthy fat के लिए भी consume करते हैं क्योंकि ये शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है आज की समय में जो लोग मुंफली नहीं खा पाते वो मुंफली को peanut butter के रूप में consume करते हैं जो कि बाजार में तो मिलता ही है, साथ ही इसे घर पर भी तैयार किया जा सकता है सोया चंक्स जिनने सोया बीन की बड़ी के नाम से भी जाना जाता है वो भले ही एक सस्ता फूड क्यों ना हो पर सचाई तो ये है कि इससे आपको बहुत ही ज्यादा मातरा में प्रोटीन मिलता है साथ ही ये आपकी वजन को भी कम रखती है हर व्यक्ति को अपने आपको सेहत मंद और प्रोटीन युक्त रखने के लिए कम से कम 50 ग्राम सोया चंक्स खाना चाहिए क्योंकि तब ही जाकर ये आपको 25 ग्राम प्रोटीन देगा इतना ही नहीं सोया चंक्स आपके दिल को भी स्वस्तर रखते हैं और आपको ब्रेस्ट कैंसर समेट कई अन्य बीमारियों से भी सुरक्षित रखते हैं लेकिन याद रहे इन्हें ज्यादा मातरा में नहीं खाना है क्योंकि ये आपके हार्मोनल बैलन्स को भी बिगार सकते हैं आजकल देखा गया है कि बहुत से युवा बाड़ी बनाने के चक्कर में ज्यादा सोया चंक्स कंज्यूम करने लगते हैं जो बाद में उनके लिए दिक्कत पैदा कर देता है इसे लिए हमें हर एक चीज़ को लिमिट में ही खाना चाहिए किसी भी चीज़ की ज्यादा मातरा होने पर वो चीज़े हमें फायदे के बचाए नुकसान देने लगती हैं लेकिन अगर प्रॉपर लिमिट में खाएं तो सही फायदा हमें देखने को मिलता है तो दोस्तों ये थी हमारी एक और इंट्रस्टिंग वीडियो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हाँ जाते जाते इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना